कुंडा से विधायक रघुराज प्रताप सिंह उर्फ Raja Bhaiya अपनी पत्नी भानवी सिंह से अलग होना चाहते हैं। दोनों के बीच तलाक का मामला कोर्ट में है, लेकिन दोनों के बीच विवाद काफी लंबे समय से चल रहा था। 2022 में ही Raja Bhaiya ने तलाक की अर्जी लगाई थी। मामले को लेकर कई कयास लगाए जा रहे हैं। कई रिपोर्ट में दावा किया गया है कि दोनों के बीच कड़वाहट काफी समय से चल रही थी और दोनों अलग-अलग भी काफी लंबे समय से रह रहे थे। दोनों के बीच तकरार की खबरों के बीच CM Yogiadityanath ने भी मामले को संभालने की कोशिश की थी। जी हां, एक और मीडिया रिपोर्ट की माने तो जब Raja Bhaiya और उनकी पत्नी भानवी कुमारी के बीच चल रही तकरार की खबर सीएम योगी तक पहुंची तो उन्होंने दोनों को अलग-अलग बुलाकर समझाया था। खबर के मुताबिक सीएम योगी ने उनसे कहा था कि अब राजघराने बहुत ही कम बचे हैं, अच्छी विरासत के लिए इन संबंधों का बना रहना बहुत जरूरी है, इसीलिए परिवार में किसी तरह का टकराव नहीं होना चाहिए। ऐसे में आप दोनों लोग खुशी से साथ-साथ रहें, इसके साथ ही कोर्ट कचहरी जाने से परहेज करें। लेकिन सीएम योगी के समझाने के बावजूद भी Raja Bhaiya ने दिल्ली के Saket Court में तलाक की अर्जी दाखिल कर दी। कई रिपोर्ट्स तो ये भी कहते हैं कि Raja Bhaiya ने सीएम योगी के सामने ही अपनी पत्नी को लेकर कई आरोप लगाए थे। बता दें, Raja Bhaiya ने नाराजगी के बाद भानवी सिंह अपने दिल्ली स्थित आवास में ही रहने लगी हैं। हालांकि दोनों के बीच नाराजगी की वजह क्या रही, इस बारे में सिर्फ कयासबाजियां ही लगती रही हैं। दो साल पहले Raja Bhaiya ने कोर्ट में तलाक की अर्जी दाखिल की थी। इसमें उन्होंने उनके ऊपर परिजनों को अपमानित करने की बात कही थी। इतना ही नहीं, उन्होंने बच्चों की परवरिश में भी लापरवाही की बात कही है। मामला साकेत फैमिली कोर्ट में है और तलाक की अर्जी पर अब तेईस मई को सुनवाई होनी है। बताया जाता है कि Raja Bhaiya और भानवी सिंह के रिश्तों में काफी अरसे से कड़वाहट थी। ये बात उजागर तब हुई जब भानवी ने एमएलसी अक्षय प्रताप सिंह के खिलाफ केस दर्ज करा दिया। बता दें कि अक्षय प्रताप सिंह Raja Bhaiya के बेहद करीबी हैं। उनके खिलाफ ये केस धोखाधड़ी, जालसाजी सहित कई संगीन धाराओं में दर्ज कराया गया था। Raja Bhaiya उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ स्थित कुंडा से लगातार सातवीं बार निर्दलीय विधायक हैं। वो उन्नीस सौ तिरानवे से लगातार विधायक हैं।